नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज स्पेसिफिकली क्योंकि पीछे कुछ वीडियो से मैं आपको डिफरेंट दोष के बारे में पढ़ा रहा हूं, पितृश्राप या और दोष, नाड़ी दोष हैं, शनि दोषम है, इन दोषों के विषय में पढ़ा रहा हूं। तो आज मैं ऐसे दोषों के बारे में आपको बताऊंगा जो चंद्रमा से उत्पन्न होते हैं। चंद्रमा भी दोषों को उत्पन्न करता है। वो दोष कौन से हैं, उनका क्या निवारण है और कहाँ। देखिए, एक काशी खंड के नाम से एक पुस्तक है, राइटर मेरे अभी उनका याद नहीं है, आ, मैं आपको अगले वीडियो में वो पुस्तक दिखाऊंगा। तो उस पुस्तक में ये सब चीज़ें बताई गई हैं और उस पुस्तक में स्कंद पुराण चैप्टर सिक्सटी सिक्स का हवाला दिया गया है। चैप्टर सिक्सटी सिक्स का हवाला दिया गया है, काशी खंड के नाम से चैप्टर है और स्कंद पुराण के अंदर है। तो उसी के अंदर से ये सारे दोषों को और उनके निवारण को वर्णित किया गया। तो समय वेस्ट ना करते हुए आगे चलते हैं। तो पहला जो इम्पोर्टेंट दोष है जो चंद्रमा की वजह से होता है, प्लेनेट मून, ये हम लोग सब जानते हैं कि चंद्रमा एक बारह राशियों में सत्ताईस दिन में चक्कर पूरा करता है। सत्ताईस दिन में, अट्ठाईस दिन में चक्कर पूरा करता है, एक चक्कर उसका पूरा होता है। तिथियां बनती हैं जिससे वो बारह राशियों में ट्रेवल करता है और एक राशि में करीब करीब सवा दो दिन वो रहता है। और हम ये भी जानते हैं कि चंद्रमा वृषभ राशि में बहुत पावरफुल होता है क्योंकि वहां पर वो उच्च का होता है, और वृश्चिक राशि में वो कमजोर होता है, निर्बल होता है, क्योंकि वहां पर वो वो उसकी नीच की राशि। कहते हैं कि चंद्रमा अगर वृश्चिक राशि में हो, इफ मून इज इन वृश्चिक राशि, वो पावरलेस हो जाता है। और यदि वो ज्येष्ठा नक्षत्र के लास्ट चरण में हो, क्योंकि हम जानते हैं कि एक नक्षत्र में चार चरण होते हैं, तो ज्येष्ठा नक्षत्र के एक चरण का मान तीन डिग्री बीस मिनट होता है, एक नक्षत्र का मान तेरह डिग्री बीस मिनट होता है। तो अगर वो ज्येष्ठा नक्षत्र के लास्ट चरण में हो तो वो वृश्चिक राशि में नवमांशा में भी जाएगा और ऐसे केस में वो वर्गोत्तम नीच नवमांशा हो जाता, वर्गोत्तम नीच हो जाता है कि जो आपके डी वन चार्ट के अंदर भी नीच राशि में है और नवमांशा में भी नीच राशि में है, तो वो उसकी पावर तो बहुत ही निर्बल हो जाता है, उसका तो उपाय करना ही आवश्यक होता है। गंडांत दोषा ये कुछ है जो बृहद पाराशर होरा शास्त्रा में चैप्टर 92 में मेंशन है। उन्होंने बताया है कि थ्री तीन तरीके हैं जिनसे गंडांत दोषम उत्पन्न होता है और ये नक्षत्र के ऊपर डिपेंड करता है और चंद्रमा के ऊपर डिपेंड करता है। कहते हैं कि एक नक्षत्र जो है रफली चंद्रमा एक नक्षत्र पे एक दिन रहता है, क्योंकि चंद्रमा एक राशि में सवा दो दिन रहता है और एक राशि में सवा दो नक्षत्र होते हैं, तो चंद्रमा एक नक्षत्र पे एक दिन रहता है। इसका मतलब ये हुआ कि चार चरण अगर नक्षत्र के कर लिए जाएं, जो हम जानते हैं चार चरण होते हैं, तो वो एक चरण जो है वो रफली छह घंटे के बराबर हो जाता है। और उन चरणों के भी सब डिवाइडेड किए जाएं चार चरणों में, तो एक सब चरण डेढ़ घंटे का हो जाता है, नाइन्टी मिनट्स का हो जाता है। कैसे? देखिए, चंद्रमा एक नक्षत्र पर रहता है एक दिन, तो एक नक्षत्र के चार चरण होते हैं, तो चौबीस घंटे हुए तो छह घंटे एक चरण पे हो गए। उस चरण के भी चार हिस्से कर लिए जाए तो छह बटा चार हम लेंगे तो डेढ़ घंटा आ जाएगा, तो डेढ़ घंटे का वो उपचरण बन जाएगा। उसको हम कहें कि वो चरणों का भी चार चरण कर लिए नक्षत्र के, तो वो उपचरण कहलाता है। अब वो ये कहते हैं कि तीन तरह के गंडांत दोषा होते हैं। पहला, अगर रूलिंग स्टार आपका अश्लेषा है, नक्षत्र आपका अश्लेषा है, तो लास्ट नाइन्टी मिनट्स और ruling star is Magha, first ninety minutes, Ashlesha के बाद मघा आता है, कंप्राइज द गंडांता टाइम, यानी अश्लेषा का लास्ट नब्बे मिनट और मघा का फर्स्ट नब्बे मिनट जो होते हैं वो गंडांत टाइम कहलाता है। सपोज कीजिए in a particular day Ashlesha पांच बजे तक रूल कर रहा है, अश्लेषा पांच बजे तक रहेगा नक्षत्र किसी दिन में, मतलब चंद्रमा अश्लेषा नक्षत्र में रहेगा पांच बजे तक, उसके बाद वो मघा नक्षत्र में चला जाएगा। तो मघा नक्षत्र का जो टाइम होगा, then the time from 3:30 PM to 6:30 PM is the Gandant time, inauspicious time हो जाता है। डेढ़ घंटा मघा का और डेढ़ घंटा इसका, यानी 3:30 से पांच बजे तक का टाइम अश्लेषा का हुआ जो लास्ट 90 मिनट्स थे, और स्टार्टिंग के 90 मिनट्स जो मघा के थे वो आपके यानी साढ़े छह बजे तक, पांच से साढ़े छह बजे तक गंडांत टाइम कहलाया। तो कहा जाता है कि अगर कोई बच्चा इस समय में इन तीन घंटे में पैदा होता है तो वो गंडांत दोषा से सफर होता है, गंडांत दोष लगता है उसको। तो ये ध्यान रखना है कि कोई बच्चा अगर किसी दो स्टार के जंक्शन पे होता है, last 90 minutes of Ashlesha and first 90 minutes of Magha, तो वो टाइम गंडांत पीरियड कहलाता है। इसके अलावा लास्ट के 90 मिनट्स तीन तरह के गंडांत मैंने बताए आपको। लास्ट के 90 मिनट्स ज्येष्ठा नक्षत्र के और लास्ट के फर्स्ट 90 मिनट्स मूल नक्षत्र के, वो भी गंडांत दोषा कहलाता है। और जो थर्ड गंडांत दोषा होता है वो होता है लास्ट के 90 मिनट्स रेवती के और फर्स्ट 90 मिनट्स अश्वनी के, तीन घंटे का टाइम, वो भी गंडांत दोष कहलाता है। इन समय पे जो बच्चे पैदा होते हैं वो गंडांत दोष से ग्रसित होते हैं।
और ऐसे गंडान दोष का निवारण अवश्य करना चाहिए। जब बच्चा पैदा हो तो उसे कुछ दिनों के अंदर ही कर लेना चाहिए, देखा जाए तो ये, लेकिन बाद में भी आप कर सकते हैं। तो आप चेक कर लीजिए कहीं आप इन तीन नक्षत्रों के या जो छह नक्षत्र हुए इनके स्टार्टिंग टाइम और एंडिंग टाइम पे तो पैदा नहीं हुए हैं, तो गंडान दोष तो आपकी कुंडली में नहीं लग रहा है, तो ये चीज भी ध्यान देनी पड़ती है। रेमेडीज हैं इसकी गंडान दोषा की, योग्य ब्राह्मणों से बात करके इनकी रेमेडीज कर सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा चंद्रमा से कुछ और दोष भी लगते हैं। ये मैं कैसे रेमेडीज होती हैं मैं आपको आगे बताऊंगा। चंद्रमा से और क्या दोष लगते हैं। एक दोष लगता है केमद्रुम योग। केमद्रुम दोष के बारे में बहुत सुना है। बृहत पाराशर, जिसको astrology का बाइबल कहा जाता है, उसमें चैप्टर 37 में श्लोक 11 टू 13 में इस योग के बारे में दिया गया है, केमद्रुम योग के बारे में दिया गया है, आप वहां देख सकते हैं। वो कहता है कि if the moon is located alone in any rashi and there are no planets in the next house and in the house preceding that rashi. अगर चंद्रमा जिस राशि में पोस्टेड है, जिस राशि में स्थित है, उसके पहले घर में और उसके दूसरे घर में कोई भी ग्रह नहीं है, तो वो केमद्रुम योग कहलाता है। उसके अलावा चंद्रमा से सातवें घर में भी कोई प्लेनेट नहीं होना चाहिए, तो वो केमद्रुम दोष कहलाता है। और केमद्रुम दोष ऐसा होता है कि उसके अंदर उसको दरिद्र योग भी बोलते हैं कि मनुष्य बहुत, मतलब दरिद्र योग इसलिए बोला जाता है, ऐसा मत समझिए कि केमद्रुम दोष कुंडली में है तो पैसा नहीं होगा, पैसा होता है लेकिन मन की शांति उसे नहीं मिलती। सब कुछ होते हुए भी वो बड़ा अजीब सा एंजॉय नहीं कर पाता चीजों को। शकट योग, शकट योग के बारे में भी आपने सुना होगा, ये भी चंद्रमा से पैदा होता है। बीवी रमन साहब की किताब है थ्री हंड्रेड इंपॉर्टेंट योगा कॉम्बिनेशन, उसके अंदर भी ये दिया हुआ है। और बृहत पाराशर होरा शास्त्र में भी आपका ये शकट योग के बारे में दिया गया है। इसमें कहा गया है कि जब चंद्रमा गुरु से छठे या आठवें भाव में हो तो वो शकट योग बनता है। और ये जो योग होते हैं, शकट योग हुआ, केमद्रुम दोष हुआ, इन दोषों में उत्पन्न जातक जो है हमेशा अशांत रहता है, चीजों को एंजॉय नहीं कर पाता। कितना भी राजा का बेटा भी हो तो भी वो एंजॉय नहीं कर पाता। तो इनको बहुत जरूरी है कि कैसे इन्हें शांत किया जाए। इनके शांत करने के लिए ये मैं आपको दिखाई रहा हूं, कुंडली में आप देख रहे हैं चंद्रमा के दोनों राशि नहीं है और उसके चंद्रमा से सातवें घर में कोई प्लेनेट भी नहीं है। यहाँ चंद्रमा से आठवें घर में गुरु है, इसलिए शकट योग बनता है, ये आप देख रहे हैं। रेमेडीज क्या है चंद्रमा की? काशी में रेमेडीज बहुत है। काशी खंड जो चैप्टर है 66 स्कंद पुराण का, उसमें कहा गया है कि चंद्रमा ने एक बार वहां पे एक लिंग स्थापित किया था भगवान शिव की पूजा के लिए, चंद्रेश्वर लिंग के हिसाब से। उनका नाम था चंद्रेश्वर लिंग। वहां पर एक चंद्रकूप भी है, हुआ है वहां पर एक। तो कहते हैं कि चंद्रेश्वर लिंग की अगर पूजा की जाए तो पर्सन, कोई भी मनुष्य चंद्रमा से ग्रसित दोषों से मुक्त हो जाता है। खास तौर से a person who performs puja and archana at Chandreshwar Ling on Purnima days, जब फुल मून होता है, will attain highest level of prosperity and happiness. उसको हाईएस्ट लेवल की धन मिलता है, शांति मिलती है, खुशी मिलती है, अगर ये पूजा चंद्रेश्वर लिंग पे पूर्णिमा के दिन की जाए। इसके बाद ये लिखा हुआ है अमावस्या का भी बहुत बड़ा महत्व है, खास तौर से सोमवती अमावस्या का वो भी बहुत बड़ा महत्व है। चंद्रेश्वर की पूजा करते हैं, उसके अंदर भी अमावस्या से दो दिन पहले त्रयोदशी होती है और एक दिन पहले चतुर्दशी होती है। तो डिवोटीज जो है अगर वो चंद्रकूप में स्नान करते हैं, श्राद्ध कर्म करते हैं, तो कहते हैं उनके फोर फादर्स जो है, उनका पितृ जो है, वो बिल्कुल संतुष्ट हो जाते हैं। तो कहा जाता है कि if for some reasons the rituals of forefathers can not be performed, devotee should at least touch the water of Chandrakupa. अगर किस तरीके से हम पर वो नहीं कर पाते हैं, अपने पितरों की शांति के लिए नहीं कर पाते हैं, तो चंद्रकूप का पानी को टच जरूर करना चाहिए। और अगर टच भी नहीं कर पाते तो एटलीस्ट उसको देख लेना चाहिए। और परफॉर्म, पूजा परफॉर्म करने के बाद जितने भी डिवोटीज हैं उनको अन्नदान करना चाहिए। जो संन्यासी हैं, साधु लोग हैं, उनको अन्नदान करें। तो ये थे कुछ चंद्रमा के दोष उत्पन्न होने वाले और उनके लिए काशी खंड में जो स्कंद पुराण में पूजा दी गई है चंद्रेश्वर लिंग की बताया गया है उसके बारे में। आशा करता हूं आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसके अलावा हम लोग को मैं आपको सूचना देना चाहता हूं कि हम लोग एक क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं एडवांस astrology पे, एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडीज के ऊपर, टैरो कार्ड के ऊपर, अष्टक वर्ग के ऊपर। जो भी विद्यार्थी या जो भी पाठक इच्छुक हों पढ़ने के लिए, वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।